दोस्तों, ये है मोटोरोला A10 और ये है मोटोरोला A50। अब आप सोच रहे होंगे कि दोनों फ़ोन्स दिखने में तो सेम है तो अलग-अलग कैसे? फ़र्क है भाई, बैक से आपको पता चलेगा। अब यही फ़र्क बताने के लिए ये वीडियो है। तो आज मैं करने वाला हूँ comparison मोटोरोला A10 का मोटोरोला A50 से। दोनों भी feature phone है, दोनों भी चैनल पे बहुत बार शोकेस हो चुके हैं। आज इस comparison में आपको पता चल जाएगा कि आपको आपके पैसे कौन से feature phone में इन्वेस्ट करने चाहिए। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बढ़ते हैं सीधा यहाँ पे comparison की ओर। अब देखो भाई, Design वाइज ज़्यादा कुछ बात नहीं करूँगा, आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। सामने से आपको पता चल जाएगा हर एक चीज़ जो है इन डिवाइसेस की यहाँ पे सेम है, बैक को छोड़ के, क्योंकि बैक में यहाँ पे A50 में कैमरा का एडिशन है, वरना पोर्ट्स एंड बटन्स की भी अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है। सिमिलर नहीं, एक ही डिवाइस है, बस कैमरा का फ़र्क है। अब Design की बात रखते हैं साइड में, build quality दोनों का आपको यहाँ पे सेम देखने मिलता है, सारी चीज़ें यहाँ पे सेम देखने मिलती है। ऑलमोस्ट फ़ोन यहाँ पे सेम है Price और कैमरा को लेके। तो Display की अगर बात करूँ तो 1.8 इंच का Display आपको दोनों डिवाइसेस में यहाँ पे मिलता है। ब्राइटनेस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो 5 लेवल ब्राइटनेस moto A10 और moto A50 दोनों में यहाँ पे मिलता है। ब्राइटनेस भी काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, मेन्यू आइकॉन्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है, सिमिलर ही है। Display की साइज़ सेम होने के कारण मेन्यू आइकॉन का जो साइज़ है वो भी यहाँ पे सेम है। तो overall build quality, in hand feel, display similar. Specs की अगर बात करूँ तो यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ है। तो स्टार्ट करता हूँ यहाँ पे बेसिक स्पेक्स से। तो ब्लूटूथ A10 और A50 दोनों में आपको देखने मिलता है यहाँ पे। बाकी डेडिकेटेड स्पीकर आपको दोनों फ़ोन में देखने मिलता है। दोनों फ़ोन में आपको यहाँ पे डुअल सिम का सपोर्ट है। टू जी सपोर्ट करता है, जियो सिम आप यूज़ कर रहे हो तो वो सपोर्ट नहीं करेगा। जो भी सिम कंपनी यहाँ पे टू जी नेटवर्क सपोर्ट करती है तो वो सारे सिम कार्ड दोनों फ़ोन्स में यहाँ पे चल जाएंगे। 3.5 एम एम का पोर्ट आपको दोनों फ़ोन में यहाँ पे मिलता है। बाकी म्यूज़िक प्लेयर भी जो है आपको दोनों फ़ोन में यहाँ पे देखने मिलता है। ओवरऑल Memory कार्ड का सपोर्ट दोनों फ़ोन में आपको देखने मिलता है। तो थर्टी टू जी बी तक का Memory कार्ड आप दोनों फ़ोन्स में यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। वायरलेस एफ एम भी आपको दोनों फ़ोन्स में यहाँ पे मिलता है, तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आइडेंटिफाई करना है तो सिंपली आपको A10 और A50 में डिफरेंस पता करना है। तो ये मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपको बता दिया कि कैमरा से आप पता कर सकते हो। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे सेम है। Battery की अगर बात करूँ दोस्तों तो one seven five zero M H की Battery दोनों फ़ोन में आपको मिलती है। सिमिलर Battery बैकअप रहने वाला है यहाँ पे। अब moto A50 को मैंने A70 के साथ कंपेयर किया था, उसमें भी सेम Battery थी, बस उसकी Display साइज़ बड़ी है तो वहाँ पे आपको Battery में थोड़ा बहुत डिफरेंस पता चल जाएगा usage wise, battery backup wise. But इन दोनों फ़ोन्स में कोई भी सिमिलैरिटीज़ या फिर कोई भी डिफरेंस आपको नहीं पता चलेगा। सिमिलर Battery बैकअप आपको दोनों फ़ोन में मिलता है। Memory की बात करूँ दोस्तों यहाँ पे तो 200 एस एम एस आप दोनों फ़ोन्स में इंटरनल Memory में रख सकते हो एंड 800 कॉन्टैक्ट्स दोनों फ़ोन में आप इंटरनल Memory में रख सकते हो। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ है यहाँ पे, ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। अब बात करूँ मैं यहाँ पे Additional features को लेके, जो आप लोग हमेशा पूछते हो कि ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग फीचर है, तो yes, auto call recording feature दोनों फ़ोन में आपको मिलता है, अच्छे से डिसेंट सा काम करता है।
बाकी चीज़ों की अगर बात करूँ तो मल्टीपल लैंग्वेजेस भी दोनों फ़ोन्स यहाँ पे सपोर्ट करते हैं। लैंग्वेज को लेके भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पे आपको नहीं होना चाहिए इन दोनों फ़ोन्स को लेके। अब बात करूँ बाकी चीज़ों की तो कॉन्टैक्ट इमोजी का ऑप्शन भी आपको इसके अंदर मिलता है। तो आप किसी पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट को कोई एक पर्टिकुलर इमोजी सेट करना चाहते हो तो वो आप इन दोनों फ़ोन्स में कर सकते हो। तो यही है दोस्तों सिंपल सा एक वीडियो, यही है सिंपल कंपैरिजन। अब बात करूँ मेरे फाइनल ओपिनियन एंड प्राइस की, तो गाइस मोटोरोला A10 यहाँ पे आपको 1200-1300 के प्राइस में मिलता है। और बात करूँ मोटोरोला A50 की तो ये जो फ़ोन है आपको 1600-1700 तक मिल जाएगा। दोनों के लिंक्स जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपके लिए लेटेस्ट प्राइस चेक करना आसान हो जाए और आपको फ़ोन अगर पसंद आए तो आप खरीद भी सकते हो। बात करूँ मेरे फाइनल ओपिनियन की तो कौन सा फ़ोन आपको चूज़ करना चाहिए, नो मैटर आप इन दोनों में से कोई भी फ़ोन चूज़ करो आपको सिमिलर स्पेक्स मिलने वाले हैं, एक्सेप्ट यहाँ पे कैमरा को छोड़ के, वरना बाकी सारी चीज़ें इस फ़ोन में आपको सेम देखने मिलेगी और कुछ भी डिफरेंस नहीं है। कैमरा आपको मैटर नहीं करता है दोस्तों, तो आप मोटोरोला A10 यहाँ पे ले सकते हो क्योंकि स्पीकर आउटपुट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों काफ़ी सिमिलर है, दोनों भी स्पीकर काफ़ी लाउड है, एफएम भी काफ़ी अच्छे से काम करता है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यस, कैमरा आपको अगर नहीं चाहिए आ, तो वहाँ पे आप आपके तीन सौ चार सौ रुपये बचा के moto A10 चूज़ कर सकते हो जो कि बारह सौ तेरह सौ में आपको मिल जाएगा। बट कैमरा आपको जस्ट रेफरेंस के लिए चाहिए, फॉर एक गेमिंग के पर्पज़ के लिए भी चाहिए, तो भी फिर आप यहाँ पे moto A50 के साथ जा सकते हो। तो ये था मेरा ओपिनियन दोस्तों इस कंपैरिजन में। कोई भी फ़ोन चूज़ कीजिए, दोनों के लिए थम्स अप है, प्राइस के हिसाब से दोनों भी जस्टिफाइड है। हालांकि A50 थोड़ा सा और कम हो सकता था, बट ठीक है, moto का ब्रांड ही आपको चाहिए तो दोनों फ़ोन्स आप प्रीफर कर सकते हो। एक और चीज़ मैं बताना भूल गया यहाँ पे कि दोनों फ़ोन्स के साथ आपको टू इयर्स रिप्लेसमेंट का एक ऑप्शन मिलता है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। तो यही था दोस्तों आज के कंपैरिजन वीडियो में। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक का बटन यहाँ पे जल्दी से क्लिक कर देना, सब्सक्राइब पे भी क्लिक कर देना जाते जाते। अगर मुझसे कुछ भी मिस आउट हो चुका है दोस्तों तो यार कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो या बता भी सकते हो, आप आपका एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकते हो। कमेंट सेक्शन खुला है, जाके बोल दीजिए जो आपको बोलना है। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक या नेक्स्ट गैजेट के साथ। Thank you.